जिस तरह से जगा जगा विरोद के स्वर मुख़र हो रहे हैं क्या आवशकता है समय कि आप इसको रोकें, रे-सेस करें, रियानिलाइज करें जो विरोद के स्वर हैं उनको उनके जो इसचूस उसको अड्रेस करें और फिर रिलाउट करें? नहीं, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरी राय में ये विरोत के स्वर्व है, इसका मुख्य कारण ये है कि इस कीम के बारे में मेरी समझ में पूरी जानकारी लोगों को जिस तरह से हुनी चाहिए थी वो जानकारी लोगों के पास थी तो जैसे जैसे लोग इस कीम को समझ पा रहा है खास करके युवा तो जितनी भी आशंका या एप्रेहेंशन या गलत धारणा लोगों के युवाओं के मन में थी उसका मुझे लगता है अभी परयाप्त समाधान हो गया है और इसके चलते the acceptability और इसके जो benefits है ये मुझे लग है कि केवल आप pension bill को घटाने के उद्देश से इस तरह की scheme लए गई कि आप 4 साल उनकी सेवा भी ले लो और pension भी ना देना पड़े ग्राचूटी भी ना देना पड़े कुछ ना देना पड़े उनको 4 साल के बाद बाहर कर दिया जाए और केवल 25 प्रतिशत को सेना में लिय जाएगा यह भी मुझे लगता है एक्स्ट्रीम पोजिशन है और यह सच नहीं है जो आप scheme को यदि सही तरीके से समझेंगे तो जैसे मनें बताया है चार साल में एक यूआ जब फोज में चार साल काटने के बाद ट्रेनिंग के बाद जब भार समाज में या सोसाइटी में जाएगा तो उसको इस तरीके से वो एक्विप होगा तो उसके पास ये क्वालिफिकेशन होंगी बिना और डिसिप्लिन और जो फोज के वैलियूज और क्वालिटीज को छोड़ कर मुझे लगता है एक पर्यापतर मात्रा में वो अपने आप में अपने आपको समाज में एक जगा बना पाएगा, he'll have his unique identity एक उसके अलग पैचान रहेगी जिसको समाज में उसको आगे बढ़ने में उसकी मदद होगी जैसे हम बात करते हैं कि 25 प्रतिशत को आप सेना में लेंगे, प्रयास होगा कि कुछ आरक्षण सरकारी नौकरियों में उनको दिया जाएगा सरकारी नौकरियों में जो आरक्षण है वो तो 1989 से 1979 से है, क्या आपकी दृष्टी में वो सफल रहा है और इसको सक्सेस्फुल बनाने के लिए सेना क्या करेगी और सरकार को क्या करने की जरुरत है जहां तक सेना का सवाल है यह हमारे लिए एक बड़ा एहम मुद्दा रहेगा कि चार साल के बाद जो 75 प्रतिशद युवा समाज में जाएंगे उनको किस तरह से हम वैल्यू एडिशन कर पाए और इसके संधर में आप सबको जानकर इदी गई है कि किस तरह से इनको अपने नैशनल एजूकेशन पॉलिसी के तहत अलग-अलग क्रेडिट दिये जाएंगे ताकि जब वो सेना से चार साल बाद बाहर निकलेंगे जहां तक उनके आगे फ्यूचर या भविश्र का सवाल है आपने देखा कई केंदर सरकार के मंत्रालायों ने राज्य सरकारों ने अलग-अलग एजन्सीज ने कई कॉर्पोरेट हाउसेस ने आरक्षन के बारे में इसका अनॉंस्मेंट की है और उसके बाकी डीटेल्स आगे चलते ये फर्दर क्लैरिफाय होते रहेगी मैं अन्त में सिर्व ये आश्टबस्त कराना चाहूंगा युवाओं को कि जब आप चार साल सेना में टाइम काटने के बाद बाहर निकलोगे आपके पास पर्याप्त या उससे भी अच्छी मात्रा में वालिटीज, क्वालिफिकेशन, ओनर आपके पास होंगे और युझा उनिक अपर्चुनिटी विच थे विल भाब तो स्टप आउट इना इना साइटी